हेलो फ्रेंड मैं हूँ पूजा मेरी चैनल इंडियन योट्यूबर वूमेन मैं आप सभी का स्वागत है अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी वीडियो के नीचे ग्रेट के लरगा बटन है उसको दवा कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और उसकी बगल में एक बैल आइकन है उसे भी क्लिक कर दें ताकि मैं अपने चैनल पर जो भी नई वीडियो दालू उसकी नोटेफिक एसन आपको साथ के साथ मिल जाए फिर आज मैं बात करूँगी आप अपने पेर पोदों को जो आपकी घर में क्यारिया होती है पेर पोदे होने कैसे आप अच्छे रख सकते हैं वो भी घर के जो वेष्ट सामान होते हैं उनके जरीए पिर चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो जैसे आप घर में चाथ चलाते हैं वो जो बच जाती हो से आप ऐसे ही फैक देते हैं अगर उसे आप अपने पेड पॉदो में डाल देंगे तो फिर इससे क्या होगा आपके पेड पौधों की ग्रोध है वो बहुत ही जल्दी से बढ़ेगी और आपके घर में जो अंडे के छिलके होते हैं जो सबजियां बच जाती होने ऐसे ही फैकने के बजाए अगर आप पेड पौधों में डाल दें इससे आपके पेड पौधों में डाल दें उससे पेड पौधों की पत्तियां जो है वो बिल्कुल पीली नहीं पढ़ेंगे वो बहुत ही अच्छे रहेंगे अगर आप इनका इस तरह से यूज कर सकते हैं तो यह काफी अच्छी बात है और इससे आपका कोई नुक्सान भी नहीं होगा आपके जो घर की क्यारियां है पेड पौधे हैं वो बहुत अच्छे से उनकी ग्रोध पड़ेगी अच्छे रहेंगे यही थी आज की मेरी टिप अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना शेयर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना